नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे आइस मैन्युफैक्चरिंग प्लांट के बारे में और जानेंगे कि ये प्लांट कैसे काम करता है, इनमें कौन कौन से मशीनरी उपकरण लगाए जाते हैं, इस प्लांट को कैसे ऑपरेट किया जाता है और इस प्लांट में ice block को कैसे तैयार किया जाता है। इन सभी बातों को इस वीडियो में हम जानेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। दोस्तों आजकल आइस मैन्युफैक्चरिंग के लिए विभिन्न प्रकार के मशीनें मार्केट में उपलब्ध हैं, जो छोटे से लेकर बड़े पैमाने पर ऑटोमेटिक तरीके से आइस का उत्पादन करने में सक्षम है। उनमें से कुछ इस प्रकार है: block ice machine, cube ice machine, flake ice machine, tube ice machine, plate ice machine, slurry या बाइनरी आइस मशीन। ये सभी मशीनें विभिन्न प्रकार के शेप और साइजों में आइस का उत्पादन करती है। उनमें से कुछ इस प्रकार है: block ice, cube ice, flake ice, tube ice, plate ice, slurry ice. तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में एक कमर्शियल ice plant में यानी कि एक ice factory में जाकर ब्लॉक आइस मैन्युफैक्चरिंग के बारे में जानेंगे। तो चलिए दोस्तों हम एक कमर्शियल ice factory में चलते हैं। तो दोस्तों हम आ चुके हैं एक ice factory में और अभी हम हैं ice factory के मशीन रूम में। तो देख सकते हैं दोस्तों कि यहाँ कई सारे कंप्रेसर आपको दिखाई दे रहे होंगे। एक ये है कंप्रेसर और एक दूसरा साइड में कंप्रेसर है और एक ये तीसरा कंप्रेसर भी यहाँ पर लगा हुआ है, यानी कि तीन कंप्रेसर यहाँ लगा हुआ है। और ये है इलेक्ट्रिक पैनल बोर्ड, जहाँ से पूरे प्लांट को ऑपरेट किया जाता है। यहाँ कई सारे स्विचेस और स्टार्टर्स लगे हुए हैं और ये जो स्टार्टर्स है ये कंप्रेसर का है, इससे ही कंप्रेसर को स्टार्ट या बंद किया जाता है। तो ये कई सारे स्टार्टर्स यहाँ पर लगे हुए हैं जहाँ से पूरे प्लांट के उपकरण का इलेक्ट्रिकल कनेक्शन किया हुआ है। दोस्तों ये प्लांट अभी वर्किंग पीरियड में है। तो देख सकते हैं कि ये कंप्रेसर चल रहा है अभी और ये दो पिस्टन का है, देख सकते हैं कि दो पिस्टन का है। और ये जो पाइपलाइन है इसे सक्शन लाइन कहते हैं। देख सकते हैं इसमें मॉइस्चर आया हुआ है तो इसे सक्शन लाइन कहते हैं, ये बहुत ठंडा होता है। और ये जो है इसे डिस्चार्ज लाइन कहते हैं, ये काफ़ी गर्म होता है। तो सक्शन लाइन से मशीन जो है अमोनिया गैस को खींचती है इस पाइपलाइन के माध्यम से और यहाँ से होते हुए ये सिलेंडर में चला जाता है। सिलेंडर में पिस्टन लगा होता है जो इस गैस को खींचकर इस पाइपलाइन में पुश कर देता है। तो जब ये पिस्टन गैस को पुश करता है तो ये गैस कंप्रेस हो जाता है, यानी दब जाता है और इसके कारण इसका प्रेशर और टेम्परेचर दोनों बढ़ जाता है और ये हाई प्रेशर वेपर में परिवर्तित हो जाता है। तो ये काफ़ी गर्म होता है, तो इस गैस को ठंडा करना पड़ता है। ठंडा करने के लिए इस गैस को कंडेंसर नामक कॉइल में भेजा जाता है, जहां पर वो ठंडा होता है। तो देख सकते हैं कि दोस्तों ये जो पाइपलाइन गया है ये ऊपर गया है, जहां पर कंडेंसर लगा हुआ है। तो चलिए दोस्तों वहां चलते हैं और देखते हैं कि किस तरह का उपकरण वहां लगा हुआ है। तो चलिए दोस्तों वहां चलते हैं। तो दोस्तों हम ऊपर आ चुके हैं और ये जो दोनों पाइप लाइन आपको दिख रहा है ये कंप्रेसर से आ रहा है। कंप्रेसर इस पाइपलाइन के जरिए गैस को इस हेडर में पुश कर रहा है और यहाँ से होते हुए इस वाल्व से होते हुए इस उपकरण में आता है। इसे ऑयल सेपरेटर बोलते हैं। कंप्रेसर में जो ऑयल लगता है ये यहाँ छन जाता है और इस पाइपलाइन के माध्यम से आगे चला जाता है एयर कूलेड कंडेंसर में। देख सकते हैं कि एयर कूलेड कंडेंसर लगा हुआ है, इसमें कॉयल बना हुआ है, कॉयल के अंदर गैस घूमता है और हवा के माध्यम से ठंडा होता है। यहाँ एक्स्ट्रा गर्मी निकल जाता है और यही गैस दोबारा नीचे आता है वाटर कूलेड कंडेंसर में। यहाँ भी कॉयल लगा होता है, उसमें गैस घूमता है और ऊपर से पानी गिरता है, जिसके कारण से गैस ठंडा होने लगता है। ठंडा होकर गैस नीचे को चला जाता है। तो चलिए दोस्तों नीचे चलते हैं और देखते हैं कि वहाँ किस तरह का उपकरण लगा हुआ है। तो दोस्तों हम नीचे आ चुके हैं और इस पाइपलाइन से कंडेंसर से गैस आ रहा है। तो जब कंडेंसर में गैस ठंडा किया जाता है तो ये गैस कंडेंस होने लगता है और कंडेंस होकर ये फिर से लिक्विड रूप में आ जाता है और इस पाइपलाइन के जरिए आगे बढ़ता है। देख सकते हैं कि ये पीले वाला जो पाइप है इसके माध्यम से आगे बढ़ता है और यहाँ से होते हुए इस बड़ा सा सिलेंडर में चला जाता है। इस सिलेंडर को रिसीवर कहते हैं। ये बड़ा सा टैंक होता है जिसमें लिक्विड अमोनिया जमा होता रहता है। एक तरह का ये रिजर्व टैंक भी कह सकते हैं। देख सकते हैं कि यहाँ से इस वाल्व के जरिए, इसे लिक्विड लाइन का मेन वाल्व बोलते हैं, और यहाँ से इस पतले पाइप के जरिए अमोनिया जो लिक्विड गैस है ये आगे बढ़ता है और इस ऑयल सेपरेटर से होते हुए यहाँ देख सकते हैं दोस्तों कि यहाँ हेडर देकर और दो कनेक्शन दिया हुआ है और दोनों में एक एक वाल्व लगा हुआ है, यानी कि यहाँ से दो लाइन जा रहा है। दो लाइन मतलब कि यहाँ दो ब्राइन टैंक लगा हुआ है जहाँ पर दोनों में इवोपरेटर लगा हुआ है। तो दोनों इवोपरेटर में ये पाइपलाइन जा रहा है। तो देख सकते हैं ये बाहर गया है। तो चलिए दोस्तों वहाँ हम चलते हैं और देखते हैं कि किस तरह का ब्राइन टैंक होता है और किस तरह वो काम करता है। तो चलिए दोस्तों वहाँ चलते हैं। देख सकते हैं दोस्तों कि हम आ चुके हैं ब्राइन टैंक पर। अभी जो हम खड़ा है और नीचे जो दिख रहा है सतह, वो ब्राइन टैंक है। उसके अंदर एक बड़ा सा टैंक होता है जिसमें नमक वाला पानी भरा होता है। ये काफी बड़ा टैंक होता है, इसके अंदर ही बर्फ को जमाया जाता है। तो देख सकते हैं कि ये जो पाइपलाइन है पतले वाला, देख सकते हैं यहाँ से लिक्विड लाइन आ रहा है, ठीक है। और यहाँ से होते हुए ये जो वाल्व लगा है इसे एक्सपेंशन वाल्व बोलते हैं। यहाँ से गैस को कंट्रोल किया जाता है।
और यहाँ से होते हुए ये चला जाता है नीचे। देख सकते हैं कि ब्राइन टैंक में इवोपरेटर लगा हुआ है, एक तरह का कॉइल होता है जिसमें ये गैस जाता है और इसके माध्यम से जो पानी है अंदर का वो ठंडा किया जाता है। तो चलिए Dosto, उधर से हम दिखाते हैं कि ये जो ब्राइन टैंक है, ब्राइन टैंक में किस तरह का इवोपरेटर लगा हुआ है। देख सकते हैं कि आपको दिखा देता हूँ सही से। देख सकते हैं कि इसमें किस तरह का पानी जो है ये फ्लो हो रहा है और ये नमक वाला पानी है और ये जो है इवोपरेटर है, एक तरह का कॉइल होता है जिसमें अमोनिया गैस को भेजकर इसे ठंडा किया जाता है। इसमें अमोनिया गैस जाने के बाद जो ब्राइन टैंक में जो पानी है, जो नमक और पानी का सॉल्यूशन है, उस सॉल्यूशन का गर्मी अवशोषित करता है और अवशोषित करके ये जो अमोनिया गैस है ये बॉयल हो जाता है, यानी उबल जाता है और उबलने के कारण ये वेपराइज होता है। तो ये प्रक्रिया चलता रहता है, ये गर्मी को अवशोषित करता रहता है और बॉयल होते रहता है, वेपराइज होते रहता है। तो उसके कारण से देख सकते हैं कि ये जो पानी है इधर से फ्लो हो रहा है और कॉइल से होते हुए आगे बढ़ रहा है, जिस कारण से ये पानी ठंडा हो रहा है। तो इसी तरह ये पानी घूमता है और पूरे टैंक में घूमता है और इधर से हमेशा गुजरता रहता है। आगे प्रोपेलर लगा हुआ है, आपको आगे दिखाऊंगा कि प्रोपेलर किस तरह का लगा हुआ है। तो ये इसी तरह ठंडा होता रहता है और पूरे जो ब्राइन टैंक है उसका नमक और वाटर का सॉल्यूशन है, ब्राइन सॉल्यूशन उसको बोलते हैं, तो वो सॉल्यूशन को ये ठंडा करता है। ये नमक का पानी होता है। Dosto, नमक का पानी इसलिए इस्तेमाल करते हैं क्योंकि नमक का हिमांक बहुत लो होता है, यानी कि इसका जो फ्रीजिंग पॉइंट है ये लो हो जाता है। अगर नॉर्मल पानी को हम फ्रीज करें तो 0 डिग्री के टेम्परेचर पर ये फ्रीज हो जाता है, लेकिन अगर उसमें नमक मिला दें तो ये माइनस में चला जाता है। तो इस सॉल्यूशन का जो टेम्परेचर रखा जाता है -10 से लेकर 11 डिग्री सेल्सियस तक रखा जाता है। इतना ठंडा होता है जिसके कारण से इस पानी के माध्यम से बर्फ को जमाया जाता है, यानी ice block बनाया जाता है। इसके अंदर ये पूरा पानी -10 से लेकर 11 डिग्री तक ये सेल्सियस ठंडा है। और देख सकते हैं कि इसमें आइस can में पानी रखकर जमाया जा रहा है और इसमें बर्फ जमना शुरू हो गया। देख सकते हैं कि बहुत सा पानी अंदर भरा हुआ है कैन में और नीचे से जो ब्राइन टैंक में जो ब्राइन वाटर है, जो ब्राइन सॉल्यूशन है, वो आजू बाजू से ठंडक दे रहा है, जिस कारण से इस कैन के अंदर जो पानी है ये जम रहा है। तो देख सकते हैं कि कोई अभी कम जमा है तो कोई ज़्यादा बर्फ बन गया है, तो कोई कोई ज़्यादा पूरी तरह बर्फ जम गया है। और देख सकते हैं कि ये जो पानी है पूरी क्लीन है, बिल्कुल साफ है। और इसका ये कारण है कि ये जो आइस can है, इस आइस can का आइस can जो है ये स्टेनलेस स्टील है, इसलिए इसका पानी खराब नहीं हो रहा, लाल नहीं हो रहा। क्योंकि जब ब्राइन टैंक में नमक वाले पानी में डुबाया जाता है तो ये जंग लग जाता है। तो ये जो आइस can है ये स्टेनलेस स्टील होने के कारण ये खराब नहीं होता जल्दी और पानी जो है बिल्कुल ही साफ रहता है और बर्फ जो निकलता है, आइस ब्लॉक जो निकलता है बिल्कुल ही क्लीन निकलता है। कई जगह पर ये लोहे का इस्तेमाल किया जाता है और या गैल्वेनाइज लोहे का इस्तेमाल किया जाता है, जिसके कारण से वो जल्दी खराब होता है और उसका पानी भी अंदर का खराब हो जाता है। आपको मैं दिखाता हूं दोस्तों कि पानी किस तरह भरा जा रहा है। देख सकते हैं दोस्तों कि यहाँ पानी कैन में, जो आइस can है उसमें भरा जा रहा है। तो ये साफ पानी, पीने वाला पानी भरा जाता है। और देख सकते हैं कि यहाँ पानी एक भर कर रखा गया है और ये बर्फ बिल्कुल ही तैयार हो चुका है। तो दोस्तों इसे 10 से 11 घंटा या 12 घंटे तक लगता है इसको जमने में, इसको तैयार होने में 10 से 12 घंटा लग जाता है। 10 से 12 घंटे में ये तैयार हो जाता है। तो देख सकते हैं दोस्तों कि पानी भरा जा रहा है और जैसे जैसे पानी भरेगा ये जो आइस can है ये अंदर चला जाएगा। तो पूरी तरह भर देने के बाद इसको 10 से 12 घंटे तक छोड़ दिया जाता है। तो 10 से 12 घंटे में ये आइस तैयार हो जाता है। तो ये साइड से जमना शुरू होता है। देख सकते हैं बीच में खाली रह गया है और साइड से जमना शुरू हो जाता है, क्योंकि साइड से इसको ब्राइन वाटर का जो ठंडक है ये साइड से लगता है, इसलिए साइड से जमना शुरू होता है। कभी कभी आपने देखा होगा आइस ब्लॉक को कि बीच में होल जैसा हो जाता है, तो इसी कारण से होता है कि ये पहले साइड से जमना शुरू होता है, फिर जाकर बीच में इसका ठंडक पहुंचता है तो बीच में ये जमना शुरू होता है। तो देख सकते हैं इसमें ही पानी भरा जा रहा है और पानी भरकर इसे तैयार किया जाएगा। तो दोस्तों इस तरह इसमें आइस तैयार होता है। देख सकते हैं कि पूरी तरह नीला दिख रहा है, बिल्कुल ही क्लीन पानी है। देख सकते हैं ये तैयार हो चुका है, अब ये निकाला जाएगा। तो दोस्तों मैं दिखाता हूँ कि ये आइस can कैसे निकलता है। देखिए, और ये कहीं भी जा सकता है आगे तक। यहाँ ट्रैक बना हुआ है, इस ट्रैक पर आगे तक चला जाता है, वहाँ तक चला जाएगा लास्ट तक, और कहीं से एक ब्लॉक को भी निकाल सकते हैं, एक कैन को भी निकाल सकते हैं। तो ये कहीं से भी आइस can निकाल सकते हैं। तो दोस्तों मैं दिखाता हूं कि ये कैसे निकाला जाता है। देख सकते हैं कि इसको नीचे लाया जा रहा है, एक तरह का चेन कुपी जैसा होता है, तो इसमें ये लॉक टाइप होता है, इसमें लगा दिया जाता है। और देख सकते हैं कि इसे ऊपर ऊपर निकाला जा रहा है, तो इसे घुमाकर ऊपर निकाल लिया जाता है। ये ऊपर आ चुका है दोस्तों। ऊपर आने के बाद दोस्तों तो देख सकते हैं कि इसे ठेल कर कहीं भी आगे ले जाया जा सकता है। तो इस तरह निकाला जाता है। देख सकते हैं कि ये यहाँ पर पानी में इसको डुबाया जाता है। पानी में डुबाकर, नॉर्मल पानी होता है उस पानी में डुबाया जाता है ताकि साइड से छोड़ दे, ताकि जो आइस निकलने में दिक्कत ना हो। देख सकते हैं इस तरह आइस निकलता है, आइस ब्लॉक जो निकलता है। तो देख सकते हैं दोस्तों कि इस तरह का आइस can में आइस ब्लॉक तैयार किया जाता है। और ये ब्राइन टैंक में इसका टेम्परेचर -10 से लेकर 11 डिग्री सेल्सियस होता है। और यहाँ दिखा देता हूँ दोस्तों कि ये प्रोपेलर किस तरह लगा हुआ है। यहाँ देख सकते हैं कि ये नमक का सॉल्यूशन है, पानी और नमक का सॉल्यूशन होता है, घोल होता है, जिसके कारण से इसका फ्रीजिंग पॉइंट बहुत ही लो हो जाता है। इसलिए इसको इतना ठंडा किया जाता है कि नॉर्मल पानी को आसानी से इसमें जमाया जा सके। और यहाँ देख सकते हैं कि इवोपरेटर से होकर पानी जो है ये फ्लो हो रहा है।
और ठंडा होकर पूरे टैंक में घूम रहा है। तो इधर से एक साइड से इवोपरेटर के जरिए ठंडा किया जाता है और पूरे टैंक में इस पानी को घुमाया जाता है। तो मैं दिखाता हूँ कि प्रोपेलर किस तरह का लगा हुआ है। देख सकते हैं दोस्तों कि यहाँ पर जो ये पुली लगा है इसके नीचे प्रोपेलर लगा है, पंखा लगा है एक तरह का, जो एक साइड से पानी खींचकर इवोपरेटर के जरिए ये फ्लो कराता है, जो पूरे इवोपरेटर से होकर गुजरता है और ठंडा होकर साइड में निकलता है। आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा कि किस तरह पर यहाँ इवोपरेटर लगा हुआ है और साइड में एक तरह का प्रोपेलर लगा हुआ है, उस तरह अंदर लगा होता है। तो देख सकते हैं कि ये जो पाइपलाइन है ये जा रहा है और यहाँ से होकर आपको दिखाता हूँ ये चला जाता है फिर से कंप्रेसर में, यहाँ से कंप्रेसर में चला जाता है। वहाँ चलते हैं और मशीन में चलकर देखते हैं। तो देख सकते हैं कि तो यहाँ से एक काले वाले पाइप के जरिए ब्राइन टैंक से जो पाइपलाइन आ रहा है यहाँ से होते हुए फिर से ये कंप्रेसर में आ जाता है और कंप्रेसर फिर से इसे खींचता है और इस गैस को कंप्रेस कर देता है और इसको डिस्चार्ज लाइन में भेज देता है, जहां पर ये कंडेंसर में चला जाता है ठंडा करने के लिए और फिर से वह लिक्विड रूप में आकर और रिसीवर में चला आता है। तो ये प्रक्रिया जो है ये चलता रहता है, ये साइकिल जो है ये चलता रहता है और इसी तरह ब्राइन टैंक को ठंडा किया जाता है। देख सकते हैं कि ये जो कंप्रेसर है ये दो पिस्टन का है, आपको दिखाता हूँ ये चल रहा है अभी। तो ये कंप्रेसर ये बनाया हुआ है, खुद अपने हाथों से बनाया हुआ है, किसी कंपनी का नहीं है। ये सारे चीज इसके हाथों से बनाया हुआ है, सभी कुछ A to Z इस कंप्रेसर का A to Z अपने हाथों से तैयार किया हुआ है। तो दोस्तों आपको पता लग गया होगा कि आइस ब्लॉक जो है ये कैसे तैयार होता है। बाकी रिफ्रिजरेशन सिस्टम जो होता है ये बिल्कुल ही सेम होता है सभी का, लेकिन इसका जो इवोपरेटर होता है ये ब्राइन टैंक के अंदर होता है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें। तो दोस्तों मिलते हैं किसी और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।